gajar की एकदम नई रेसिपी जिसे आप देखते ही बनाने लगेंगे और जिसे भी आप खिलाएंगे वो आपकी cooking का दीवाना हो जाएगा। लेकिन शर्त ये है कि आपको video पूरा लास्ट तक देखना पड़ेगा, तभी आप इस video को बहुत अच्छे से समझ पाएंगे। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं इस नई और tasty recipe को बनाना। Welcome back to my kitchen, मैं हूँ रामेश्वरी। तो यहाँ पर मैंने 250 ग्राम gajar लिए हैं, इन्हें मैंने धोकर छील लिया है। अब मैं इसका पीछे का और आगे का पार्ट भी कट कर लूँगी इस तरीके से। तो एक नाइफ़ की हेल्प से हम इस तरीके से इसके आगे और पीछे का पार्ट कट कर लेंगे। ये रेसिपी बहुत ही आसान है बनाना और आप इसे एक बार बनाएंगे तो हर बार बनाएंगे और लोग इसे बहुत पसंद करेंगे। तो इस तरीके से मैंने तीनों gajar के पीछे का पार्ट कट कर लिया है। अब इसके बाद इसे मैं फ्राई करूँगी। तो मैंने यहाँ पर देसी घी लिया है थोड़ा, इसमें हमें इसे मीडियम फ्लेम पर एक से दो मिनट तक फ्राई कर लेना है। तो घी गर्म हो चुका है तो इसे हम सावधानी से डाल देंगे gajar इसमें और इसे हमें थोड़ा सा फ्राई कर लेना है, जिससे कि इसका टेस्ट एनहेंस हो जाएगा। बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है घी में फ्राई करने के बाद। तो इस तरीके से हमें बहुत ज़्यादा देर नहीं पकाना है, बस एक से दो मिनट तक हमें थोड़ा सा इसे घी में फ्राई कर लेना है। अब देखिए ये हो चुका है, तो इसे अब हम अलग बर्तन में निकाल लेंगे। अलग प्लेट में निकाल कर हम gajar को थोड़ी देर ठंडा कर लेंगे। जैसे ही ये थोड़ी ठंडी हो जाएगी तो हमें इसे चाकू की हेल्प से बारीक पीसेस में कट कर लेना है। तो gajar ठंडी हो चुकी है तो इसे हम कट कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से मैंने सारी gajar को कट कर लिया है। अब इसके बाद इसे मैं एक मिक्सर ग्राइंडर में डालकर इसका पेस्ट तैयार करूंगी। तो अगर आपको पानी या दूध की ज़रूरत लगे तो आप इसमें एक से दो चम्मच ऐड कर सकते हैं, लेकिन ज़रूरत नहीं पड़ती है। और अगर पड़ेगी तो एक दो चम्मच पानी मिला के इसका फाइन पेस्ट तैयार कर लीजिए। अच्छा सा पेस्ट तैयार हो चुका है तो इसे हम साइड में रख देंगे। अब एक कटोरी में मैं ले रही हूँ थोड़ा सा गर्म पानी, इसमें मैं ऐड करूँगी मिल्क पाउडर। गर्म पानी में मिल्क पाउडर ऐड करने से बहुत अच्छे से मिक्स हो जाता है, इसमें किसी भी तरह के लम्स नहीं पड़ते। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे से दूध पाउडर मिक्स हो चुका है। तो अब इसे हम साइड में रख देंगे। अब यहाँ पर मैं कुछ ड्राई फ्रूट्स को फ्राई कर लूँगी घी में। ये ऑप्शनल है, लेकिन इसे आप अगर ऐड करेंगे तो बहुत अच्छा क्रंच आता है। तो इसे मैंने रोस्ट कर लिया है, थोड़ा सा घी में फ्राई कर लिया है। इसे मैं ठंडा करके बारीक बारीक क्रश कर लूँगी। तो ड्राई फ्रूट्स आप अपने हिसाब से जो आपका मन चाहे ले सकते हैं। मैंने काजू, बादाम और मखाना रोस्ट कर लिए हैं और इसे मैंने अब निकाल लिया है। इसे मैं ठंडा करके क्रश करूँगी। अब इसी घी में मैं डाल रही हूँ एक कटोरी सूजी, फाइन वाली सूजी है, आप कोई भी सूजी ले सकते हैं। अब इसे हमें रोस्ट कर लेना है लो फ्लेम पर, जब तक कि अच्छे से सूजी पक ना जाए। तो तीन से चार मिनट में सूजी अच्छे से पक जाएगी। तो लगातार चलाते हुए इसे हम इस तरीके से पका लेंगे। अब देख सकते हैं आप सूजी पक चुकी है। तो जो gajar का पेस्ट हमने तैयार किया था उसे हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे, थोड़ी देर और इसे पका लेंगे।
अब यहाँ पर हम कुछ और चीज़ें ऐड करेंगे। देख सकते हैं गाजर और सूजी अच्छे से मिक्स होके पक चुकी है। एक कटोरी शक्कर, शक्कर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे गाजर के साथ और इसे तब तक पकाएंगे जब तक शक्कर अच्छे से पूरी तरह से मेल्ट होके पक नहीं जाती। तो इसे लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए अच्छे से पका लेना है। तो अब आप देख सकते हैं शक्कर बहुत अच्छे से मिक्स हो चुकी है गाजर के साथ। यहाँ पर मैंने मिल्क पाउडर का पेस्ट और ड्राई फ्रूट्स और एक चम्मच इलायची का पाउडर ऐड किया है। माफ़ कीजिएगा, कैमरा ऑफ रह गया था। तो अब इन सारी चीज़ों को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी लो फ्लेम पे और थोड़ी देर इन्हें और पका लूँगी। और यहाँ पर मैंने थोड़ा फूड कलर ऐड किया है, अगर आप चाहे तो कर लीजिए और नहीं चाहे तो मत कीजिए। अब इसे थोड़ी देर ठंडा होने देंगे। अब ये ठंडा हो चुका है मिक्सचर, तो एक स्पून की हेल्प से इस तरीके से हम मिक्सचर लेंगे हाथों में और इसे एक लड्डू का शेप देंगे। तो देखिए कितने बढ़िया ये लड्डू बनकर तैयार हुए हैं। थोड़े से पिस्ता के साथ इसे सजा देंगे और इसी तरीके से हम सारे लड्डू तैयार करेंगे। तो गाजर का हलवा और बर्फ़ी तो आपने कई बार खाए होंगे, इस तरीके से एक बार gajar ke laddoo बनाकर देखिए, जो भी खाएगा आपका दीवाना हो जाएगा। तो ये आपको मेरी गारंटी है कि आपको ये रेसिपी सभी लोगों को पसंद आएगी। तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। यहाँ तक video आप देख ही चुके हैं तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और channel पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। तो देखिए लड्डुओं का टेक्सचर देख सकते हैं आप कितना परफेक्ट, ऐसा लग रहा है मोतीचूर के लड्डू है। हम मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट video में। Till then bye bye, thanks for watching.